जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, कहाँ तक पहुँचा है हमारे स्वदेशी advance medium compact aircraft AMCA? जी हाँ, इसमें लगने वाले ENGINE, Avionics, Electronics, वेपन्स, हथियार और स्टील्थ फीचर्स का काम कहाँ तक पहुँचा है, कब आएगा हमारा AMCA, ये सारे सवाल का आंसर आप लोगों को कुछ ही मिनटों में मिलने वाला है। जी हाँ, चलिए शुरू करते हैं। AMCA ENGINE के ऊपर बात करें तो पहले 110 kilo newton dry thrust based engine के अनुसार AMCA का डिजाइन को फिक्स्ड कर दिया गया है। जैसे यह हमारे बिल्कुल स्वदेशी टेक्नोलॉजी बेस्ड 5.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट होगा, तो इसे पावर देने के लिए एक इंडिजिनस टेक्नोलॉजी बेस्ड निजी तकनीक आधारित बिल्कुल हमारा इंजन होनी चाहिए। अभी हमारे Bharat turbofan jet engine technology develop करने में वेस्टर्न कंट्री से थोड़ा पीछे है। हमारे पास कावेरी जैसे इंजन टेक्नोलॉजी तो है, लेकिन यह पर्याप्त नहीं होता है, क्योंकि यह 60 किलो न्यूटन ड्राई थ्रस्ट आसपास जनरेट करता है, इसके आसपास ही करता है। ये टेक्नोलॉजी को रिवाइव करते हुए भी हमें इतने फायदे भी नहीं हुआ है, लेकिन ये इंजन को अभी कैपेबिलिटीज के अनुसार हमारे स्वदेशी घातक UCAV unmanned compact aerial vehicle पर इसे फिक्स किया गया है। AMCA जरूरत को देखते हुए 110 किलोमीटर ड्राई थ्रस्ट बेस्ड एक इंजन टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए पिछले कॉन्फिडेंस को लेकर कावेरी इंजन के कुछ टेक्नोलॉजी को लेकर फॉरेन कंपनियों के साथ टीओटी को लेकर कोलाबोरेशन के माध्यम से डेवलप करने की कोशिश जारी है। हमारे साथ यह प्रोग्राम में आगे आए हैं फ्रांसीसी कंपनी सफ्रन और UK based Rolls Royce company. ये ये company turbofan engine, jet engine निर्माण करते हैं। ये इंजन टीओटी के साथ डेवलप किया जाएगा, लेकिन मालिक हम होंगे। मतलब फ्रेंड्स, यहाँ पर आईपी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी मुद्दे पर रोल्स रॉयस से ब्रिटिश कंपनी राजी हो गया है ये इंजन को डेवलप करने के लिए। उनके साथ हमारे डीआरडीओ के lab GTRE gas turbine research and establishment के तरफ से काम किया जा रहा है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर योजना ये है कि ये engine fully new technology based engine होगा और यह प्रोडक्शन में 2030 तक एंट्री कर सकता है। इससे पहले भी हो सकता है 2027-28 तक, लेकिन AMCA का फास्ट बैच जो आएंगे 2032-35 तक, 2032-35 तक, तो ये यूएसए बेस्ड जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन के साथ आएंगे। लेकिन फ्रेंड्स, इसके बाद AMCA के जो MK1 MK2 variant आएंगे तो ये उस टाइम हमारे स्वदेशी इंजन बेस्ड रहेंगे। अब अन्य सवाल पर आते हैं, स्टील्थ फीचर्स का बात करें तो एडीए के मुताबिक इसे एक एडवांस्ड डिजाइन बेस्ड बनाया जा रहा है, जिसमें ज़्यादातर कार्बन कंपोजिट का व्यवहार किए जाते हैं जो नॉन मेटालिक होते हैं और ये मटेरियल को राडार दूर से इतने जल्द ही डिटेक्ट नहीं कर सकते हैं, देख नहीं सकते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। इसे डेवलप करने में एडीए के तरफ से बहुत ही ध्यान दिया जा रहा है। जैसे एडीए की तरफ से 2021 एरो इंडिया शो में AMCA के फाइनल डिजाइन मॉडल को देश के सामने लाया गया था। जैसे हमारे AMCA जैसे हमारे AMCA एक फुल्ली 5.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट हो और F-22, F-35 को भी जैसे हम ये एयरक्राफ्ट के जरिए टक्कर दे सकें। साथ साथ यहाँ पर ये प्रोग्राम को और आगे ले जाने के लिए हाल ही में एडीए के तरफ से AMCA के एनजीटीडी पर next generation technology demonstrator programme को तेज कर दिया गया है, जिसके लिए ये डेमोन्स्ट्रेटर के लिए AMCA के एयर इनटेक मॉडल पर काम काम शुरू कर दिया गया है। यह डीएसआई डाइवर्टलेस सुपरसोनिक इनलेट के माध्यम से इंजन में एयर फ्लो को कंट्रोल किया जाता है रिक्वायर्ड के मुताबिक, मतलब फ्लाइट के दौरान सुपरसोनिक एयर फ्लो को सबसोनिक में कन्वर्ट कर लेता है। तो यह मॉडल अब डेवलपमेंटल फेज में है। साथ साथ यहाँ पर निजी कंपनियों जैसे बीम टेक्नोलॉजीज भी काम कर रहा है यहाँ पर AMCA one ratio one scale model पर। जी हाँ, और हैदराबाद में AMCA के आरसीएस को डेवलप किया जा रहा है, जो कि राडार क्रॉस सेक्शन की प्रॉपर मेजरमेंट माप के लिए, और इसके लिए एनएल के तरफ से radar cross section simulation software को भी डेवलप किया गया है। अब वेपन ऑर्नामेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। हमारे AMCA बहुत ही सारा advanced indigenous technology based weapon से लेस होगा, जैसे air to air, air to surface, laser pod, laser guided bombs हमारे AMCA अपने साथ कैरी करके ले जा सकता है, like F thirty five, F twenty two, S U fifty seven की तरह। हमें पता है कि AMCA में इंटरनल वेपन कैरी फैसिलिटीज शामिल रहेगा, जिसके लिए ये सेक्शन को डेवलप करने के लिए पुणे में इंटरनल वेपन बॉय आईडब्ल्यूबी के ऊपर काम किया जा रहा है और इसे टेस्ट भी किया जा चुका है। जी हाँ, मतलब इसके एक वर्किंग मॉडल को पहले से ही वेपन रिलीज, रिलीज के दौरान लो मेजरमेंट के लिए आईडब्ल्यूबी के इंटरनल वेपन बॉय के स्टार्टेड एज का टेस्ट किया जा चुका है और यह सही तरीके से काम कर रहा है। और AMCA के राडार रिफ्लेक्शन को कम करने के लिए ग्लास कॉकपिट सेक्शन के लिए एडीए के तरफ से एक विशेष कोटिंग डेवलप किया गया है एवियोनिक और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए। ज्यादातर देसी एरो कंपनीज को टीओटी के साथ ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ा जा रहा है, जो टेक्नोलॉजी को मास प्रोडक्शन मास आउटपुट कर सके। मतलब जैसे राडार एवियोनिक्स और इलेक्ट्रॉनिक्स में शामिल कुछ एक्स्ट्रा एडवांस्ड इलेक्ट्रॉनिक्स, ये सारे टेक्नोलॉजीज डेवलप के बाद अब और कुछ टेक्नोलॉजी डेवलप करने में बाकी रह गया है। मतलब इस ये सारे टेक्नोलॉजी अभी डेवलपमेंटल फेज में है, जिसके लिए हमारे H L, A D A, D R D O, G T R E के तरफ से काम किया जा रहा है। साथ साथ हमारे बहुत ही सारे देसी एरो कंपनीज भी हमारे AMCA को डेवलप करने में शामिल रहेंगे। मतलब यह कंपनियों की तरफ से स्पेयर पार्ट्स प्रोवाइड किया जाएगा, टेक्नोलॉजी डीआरडीओ से लिया जाएगा। यह बात हम नहीं कह रहे हैं, यह बात हमारे देश के सामने डीआरडीओ के चीफ डॉक्टर जी सतीश रेड्डी ने कहा है। जो भी हो, AMCA के NGTD next generation technology demonstrator को 2025 में आउटपुट किया जाएगा 2025 में, और 2027-28 एट ए टाइम 5 प्रोटोटाइप को लाया जाएगा और 2030 तक AMCA को मास प्रोडक्शन में ले लिया जाएगा। जैसे एयरफोर्स रिक्वायर्ड यहाँ पर 36 AMCA, मतलब 2 स्क्वाड्रन AMCA यहाँ पर हमारे एयरफोर्स को चाहिए। और अंत में हमारे तरफ से प्रार्थना ये है कि हमारे AMCA advance medium compact aircraft बहुत ही जल्दी सामने आ जाए। जी हाँ फ्रेंड्स, ये था आज का लेटेस्ट अपडेट। आशा करता हूँ ये लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को जरूर अच्छा लगा होगा। एक बड़ा थम्स अप दीजिए, एक बड़ा कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाइए और प्रेस कीजिए। आपका आशीष, जय हिंद, जय भारत।